Hello aspirants, myself Dr. Gaurav Mehra and I welcome you on this Ayur Aspirants platform. Last time हमने AYUSH GK देखा था, उसकी चार पांच वीडियो हमने अपलोड करी थी जस्ट बिफोर द एग्जाम। सात आठ दिन पहले हमने एग्जाम के पहले वीडियोस अपलोड कर दी थी। उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स का एग्जाम देने के बाद में अच्छा रिस्पॉन्स था कि लगभग सभी क्वेश्चंस वो हमारी वीडियो से ही आए थे। तो उसी के जैसे इस बार भी हमने ये सीरीज स्टार्ट करी है सो that सभी का AYUSH GK एक सीक्वेंस वे में खत्म हो जाए। मैंने क्या सोचा है इस बार कि आपको AYUSH GK दो पार्ट में, एक ही वीडियो में दो पार्ट होंगे। एक जो पुराना AYUSH GK है, आयुष से रिलेटेड जो भी जीके है पुरानी, यानी कि कौन सा इंस्टीट्यूट कब आया, कौन सा हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये सब कमेटीज़ का क्या क्या है, वो वीडियो का एक सेकंड पार्ट में, और वीडियो के फर्स्ट पार्ट में जितने भी AYUSH GK की लेटेस्ट अपडेट्स हैं, सो that दोनों चीज़ कवर होती चलेंगी, एक बोरिंग भी नहीं होगा और दूसरा जो इंपॉर्टेंट है, फॉर एग्जांपल जो भी रिसेंट अपडेट्स हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रादर जो पुराना है, लाइक उडुपी कमेटीज़ हो गई, आईपीसी हो गई, या फिर AYUSH GK के जो भी इंस्टीट्यूट्स है वो कहाँ पर हैं, उनके बजाय जो लेटेस्ट अपडेट है AYUSH GK की वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस बार काफ़ी अच्छी अच्छी अपडेट्स हैं, तो कोशिश ये रहेगी मेरी कि इस बार जो लेटेस्ट अपडेट है, इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, क्योंकि बहुत सारे इवेंट्स ऐसे हुए हैं जो कि आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो हमें AYUSH GK की जो करंट अपडेट्स हैं उससे ज़्यादा हमें अपडेट रहना पड़ेगा। तो मैं दोनों को साथ साथ कवर करता चलूँगा, ठीक है। लास्ट टाइम भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था, तो मैंने वीडियो को देखा, एक दो वीडियो को देखा मैंने, तो उसमें मुझे ये कुछ कमेंट्स मिले थे कि उन्होंने जो भी AYUSH GK की पिछली जो वीडियो थी उनसे पढ़ा था, तो लगभग सभी क्वेश्चंस वहाँ से आए थे। तो ये आप कमेंट इन वीडियोस के नीचे जाके देख सकते हो, ठीक है। ये TELEGRAM ग्रुप पे भी एक दो बच्चों ने बोला था कि जो हमने AYUSH GK से जो भी पढ़ाया था वो लगभग सभी क्वेश्चंस उसमें थे, उसमें से थे। और कुछ स्टूडेंट्स का तो अभी भी मुझे मैसेज आ रहा था कि सर जो आपने पिछली बार पढ़ाया था, अगर मैं आपकी वो वीडियोज़ देख लेता तो शायद मेरा सिलेक्शन हो जाता, क्योंकि मैं एक दो नंबर से रह गया था और उनका AYUSH GK का पार्ट गलत हो गया। तो मुझे लगा कि इस बार कर देना चाहिए दोबारा से रिकॉर्ड, वरना टाइम नहीं था, बहुत सारे टेस्ट को बनाने में मैम के साथ में थोड़ा सा टाइम कम है, तो बट फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखते हुए, उनकी क्वेरीज को देखते हुए, उनकी टेंशन को देखते हुए we thought कि AYUSH GK पर वीडियो सीरीज़ बना देनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे टीचर्स ने AYUSH GK के बारे में अपडेट तो किया हुआ है, लेकिन थोड़ा सा वो हौच पौच मैनर में है। लाइक कभी उन्होंने कुछ पढ़ा दिया, कभी उन्होंने क्या आयुष किट के बारे में बता दिया, तो कभी कोई अपडेट के बारे में बता दिया। तो थोड़ा सा मैं उस चीज़ को अवॉइड करता हूँ। जब भी मैं पढ़ाने बैठता हूँ या पढ़ता हूँ खुद से, तो एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ता हूँ। तो वो भी शायद आपको पसंद आया था पिछली बार, हो सकता है इस बार भी वो पसंद आए। और जो भी मिनिस्टर से रिलेटेड जो भी अपडेट है मैं सारी आपको यहाँ पे कवर करा दूंगा, सारी ए टू जेड कवर करा दूंगा, तो घबराने वाली बात नहीं है। बस इस वीडियो के साथ साथ आप अपना AYUSH GK का जो भी अपडेट है उसको कवर करते चलना, दोबारा मत छोड़ना, क्योंकि इतना समय नहीं है कि आप इसको दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं मिनिस्टर से।
ठीक है, कैबिनेट मिनिस्टर इस बार कोई नहीं है, तो इस बार श्री प्रताप राव जाधव को मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का इंडिपेंडेंट चार्ज मिला है। वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, ना कि कैबिनेट मिनिस्टर। ये ध्यान देने वाली बात है। अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन में आ जाता है, क्योंकि एक दो साल पहले कुछ क्वेश्चन आया था सर्बानंद सोनोवाल से, तो कैबिनेट मिनिस्टर थे उस टाइम पे, तो बच्चों ने उस टाइम पे कुछ गलत लगा दिया था ये सोचकर कि वो स्टेट मिनिस्टर हैं, ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट है। तो इस बार आपको ध्यान रखना है कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष इनको इंडिपेंडेंट चार्ज में इनको मिली है। ठीक है, पहली बात ये। और इनके पास जो दूसरी मिनिस्ट्री है वो कौन सी है, वो है ministry of state for health and family welfare. ठीक है, इनके पास दो मिनिस्ट्री हैं, ministry of health and family welfare और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष। ठीक है, नाम याद रखिएगा, श्री प्रताप राव जाधव। ठीक है, आगे चलते हैं। 1926 में आईएमए आया, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन। 1971 में सीसीएम एस्टेब्लिश हुआ। 1995 में आईएसएमएच आया, Indian system of medicine and homeopathy. ठीक है, 2003 में 2003 में डिपार्टमेंट ऑफ आयुष बना under the ministry of health and family welfare, but उनको एक इंडिपेंडेंटली एक मिनिस्ट्री बना दी गई 2014 में, जैसे ही बीजेपी की गवर्नमेंट आती। ठीक है, तो उसकी डेट क्या थी, नाइन्थ ऑफ नवंबर 2014। ठीक है, लास्ट टाइम कैबिनेट मिनिस्टर कौन थे, सर्बानंद सोनोवाल थे, लेकिन अभी कोई चार्ज नहीं है कैबिनेट मिनिस्टर के पास। अभी जो श्री जाधव प्रताप, जाधव प्रताप राव गणपत राव हैं, उनको यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं वो। राजेश कोटेचा जी को अभी एक साल की एक्सटेंशन मिल गई है, मैंने शायद अपडेट डाला था TELEGRAM चैनल पर, अगर किसी ने ज्वाइन नहीं किया तो वो ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर अपडेट जो भी एग्जाम से रिलेटेड या भी जो भी AYUSH GK से रिलेटेड आती है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ। आयुष सेक्रेटरी कौन है, राजेश कोटेचा जी हैं। जॉइंट सेक्रेटरी की बात करूँ तो मिसेस कविता गर्ग। वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी तो मैंने सोचा कि डाल देता हूँ, कुछ नहीं पता होता एग्जाम कब कैसा आ जाए। तो जॉइंट सेक्रेटरी कौन है, मिसेस कविता गर्ग है। और अगर बात करें एडवाइजर मिनिस्टर ऑफ आयुष के तो कौस्तुभ उपाध्याय हैं। पिछली बार डॉक्टर मनोज नेसरी थे, इस बार डॉक्टर कौस्तुभ उपाध्याय हैं। ठीक है, वेबसाइट से मुझे डिटेल मिली तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर देता हूँ, रिसेंट अपडेट है। दूसरा राजेश कोटेचा जी सेक्रेटरी हैं, उनका फोन नंबर और फैक्स नंबर ये है और उनकी ईमेल आईडी ये है। कभी भी स्टूडेंट्स को नीड पड़ जाती है तो वो ढूंढते रहते हैं, तो मैंने सोचा यहीं पे दे देता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन कि उनकी ईमेल आईडी और फोन नंबर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। योगा डे, ये रिसेंट अपडेट के बारे में मैं आपके बात करूंगा और अभी इसके बाद में रिसेंट अपडेट के बारे में थोड़ा सा पुरानी चीज हिस्ट्री के बारे में देखेंगे। ठीक है, योगा डे, इस बार का जो योगा डे था, जो इंटरनेशनल योगा डे था वो टेंथ नंबर का था। तो हम ये कहेंगे कि जो टेंथ इंटरनेशनल योगा डे है वो कहाँ पर सेलिब्रेट हुआ, वो श्रीनगर में सेलिब्रेट हुआ। सेलिब्रेशन था जहाँ पर प्रधानमंत्री जी ने जिसको होस्ट किया वो श्रीनगर में हुआ था। लोकेशन का नाम पूछ लिया जाए तो ये एस के आई सी सी यानी कि Sher e Kashmir international conference centre, ठीक है, श्रीनगर के अंदर हुआ था। और ये भी पूछा जा सकता है, वैसे चांसेस ना के बराबर है कि कहाँ पर था ये, तो ये डल लेक के किनारे पर था, जो डल लेक है वो श्रीनगर के अंदर उसके बैंक पे था। ठीक है ना। इस बार की थीम सभी को पता होगा, सभी जानते हैं कि थीम्स इंपॉर्टेंट है, बट मेरे हिसाब से आपको ध्यान रखनी है इस बार की थीम और लास्ट टाइम की थीम। ठीक है, मुझे कमेंट सेक्शन में लास्ट ईयर की जो थीम थी योगा की वो मुझे बताएंगे। बहुत सारे टीचर्स ने क्या किया हुआ है, जब से योगा डे सेलिब्रेशन हो रहा है तब से अब तक की सारी थीम्स को बता रहे हैं कि इस, इस ईयर की थीम ये थी, नेक्स्ट ईयर की थीम ये थी, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आपको इस बार की थीम और पिछले साल की थीम याद होनी चाहिए। ठीक है, इस साल की थीम क्या थी, yoga for self and society. Objective क्या था, to promote health Global health wellness through the practice of yoga, ठीक है। ये भी ऑब्जेक्टिव भी कभी पूछ लिया जाता है, इसमें नहीं पूछेंगे तो आपसे uppsc का कोई एग्जाम होगा उसमें दो तीन ऑब्जेक्टिव्स दे देंगे, फिर उसमें से पूछेंगे only A, only B, only A B, इस तरीके से आ जाता है कि ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या थे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है कि ऑब्जेक्टिव आपको याद रखना है, promote global health and wellness through the practice of yoga. Event का पूरे की पॉइंट्स क्या थे, एक तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ पर योगा किया, श्रीनगर के अंदर, लोकेशन थी एस के आई सी सी, ठीक है। वहां पर कौन थे लेफ्टिनेंट गवर्नर वहां के, तो श्री मनोज सिन्हा थे, ठीक है। उन्होंने भी वहां पार्टिसिपेट किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ में, ठीक है। कौन थे, श्री मनोज सिन्हा जी। यूनियन मिनिस्ट्री के जो स्टेट मिनिस्टर हैं अभी, वो भी वहां पे मौजूद थे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जो भी मोदी जी ने जो लेक्चर दिया उसकी जो मेन की लाइट्स थी वो मैंने लिख दी है यहाँ पर, किसी को पढ़ना हो तो पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट तो नहीं एग्जाम पर्पज से, लेकिन एक बार पता होनी चाहिए, किसी भी एग्जाम में आ जाती है। उन्होंने ये भी बोला कि जो ग्राम प्रधान है उनको होलिस्टिक हेल्थ को और अवेयरनेस को अबाउट योगा के बारे में, मिलेट्स के बारे में प्रमोशन करना चाहिए। इस कॉमन योगा प्रोटोकॉल सेशन में लगभग सेवन थाउजेंड अटेंडीज ने उसको अटेंड किया, ठीक है। और इसमें अच्छा हाँ एक चीज़ और कि ये भी क्वेश्चन आ सकता है, जो इसरो सेंटर्स ने जो योगा सेलिब्रेट किया उसकी थीम थी योगा फॉर स्पेस, ठीक है। उनके अलग अलग सेंटर्स पे, यूनिट्स पे योगा किया गया और उसको बोला गया योगा फॉर स्पेस। पूछ सकता है कि योगा फॉर स्पेस कहाँ का था, तो नासा, इसरो या एक दो और स्पेस एजेंसीज, एक दो अलग अलग कंट्रीज की देकर वो पूछ सकता है कि कहाँ पर योगा की थीम थी इस बार की। तो आपको पता होना चाहिए कि इसरो इंडिया की ही जो स्पेस एजेंसी है उसकी थीम थी। गगनयान के जो प्रोजेक्ट की टीम थी उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। एक चीज़ और ये पूछा जा सकता है कि जो इंटरनेशनल योगा डे है वो कब से इंसेप्शन था, मतलब कब से शुरू हुआ, तो सिंस 2015 से। लास्ट ईयर कहाँ पर सेलिब्रेट हुआ ये, मैसूर के अंदर, और यूएन के अंदर प्रधानमंत्री गए हुए थे, याद होगा आपको, तो वहाँ के जो हेडक्वार्टर थे वहाँ पर उन्होंने कॉमन योगा जो था वो किया सब, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है, अ, 2017 से पहले कोई प्रोटोकॉल नहीं था, लेकिन 2017 में मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने रिलीज किया एक कॉमन योगा प्रोटोकॉल। तो कब रिलीज किया, वो 2017 के अंदर किया था। क्वेश्चन आ सकता है कि कॉमन योगा प्रोटोकॉल कब रिलीज हुआ या किस मिनिस्ट्री ने रिलीज किया, तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने 2017 के अंदर ये रिलीज किया। तो योगा विद फैमिली एक वीडियो कंटेस्ट शुरू कराया था आईसीसीआर ने, ठीक है। योगा विद फैमिली, आपको इस, इस हैशटैग के साथ में एक वीडियो बनानी थी योगा से रिलेटेड और उसको पोस्ट करना था। उसकी सबमिशन डेट 30 जून थी। ये सब चीज़ें आपको अ, मैं बता रहा हूँ, वैसे तो नहीं है इंपॉर्टेंट, बट पता होना चाहिए कि योगा विद फैमिली किससे रिलेटेड है, तो it was the video contest क्या है। मैंने लगभग सभी आपको योगा डे के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें जो भी हाईलाइट्स थी वो बता दी है। अब बात करते हैं प्रगति 2024 की। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद करके चलिएगा, फुल फॉर्म याद होनी चाहिए, ठीक है, क्या पर्पज है इसका, ये सब चीज़ें इसमें हम देखते हैं। तो सीसीआरएस ने लॉन्च की इस बार प्रगति 2024। इसका फुल फॉर्म क्या था, pharma research in Ayurvigyan and techno innovation, ठीक है, pharma research in Ayurvigyan and techno innovation. तो यहाँ पर वो क्या कर सकते हैं, इसकी फुल फॉर्म पूछ सकते हैं आपसे। तो फार्मा रिसर्च इन आयुर्वेद ज्ञान ऐसे लिख सकते हैं, तो आयुर की जगह आयुर्वेद लिखा जा सकता है, ठीक है ना। और इस टेक्नो की जगह टेक्नोलॉजी लिख सकते हैं, टेक्नोलॉजी और टेक्नो दोनों लिख के दो अलग अलग ऑप्शन दे सकते हैं। तो आपको ध्यान होनी चाहिए कि क्या क्या इसके अंदर वर्ड्स हैं। तो आयुर्वेद नहीं है, आयुर है, और टेक्नोलॉजी नहीं है, सिर्फ टेक्नो है, ठीक है। कब लॉन्च हुआ? तो ट्वेंटी एट्थ मई 2024 को अभी। तो इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे? तो इनके ऑब्जेक्टिव थे कि एक कोलैबोरेटिव रिसर्च होनी चाहिए डिजीज़ को लेके। फॉर एग्जांपल हम क्या कैंसर पर रिसर्च कर रहे हैं, तो कैंसर पर रिसर्च करते वक्त हमारे सामने कुछ इश्यूज फेस होंगे, तो वो हमें दूसरी अदर एजेंसीज के, फॉर एग्जांपल मेडिसिन के लिए फार्मास्यूटिकल किसी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन चाहिए हमें, मॉडर्न हॉस्पिटल के साथ कोलैबोरेशन चाहिए, इन सबको कोलैबोरेटिव रिसर्च बोलते हैं इस चीज़ को। तो उसको प्रमोशन के लिए ये हमारा गोल था कि इस तरह की रिसर्च को हम बढ़ावा दें। तो इन्होंने फोकस किस पे किया? To enhance the research opportunities and foster collaboration between CCRS and Ayurveda drug industry. यानी कि सीसीआरएस और आयुर्वेदा की जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, इन दोनों ने मिलके इस तरह के रिसर्च प्रोजेक्ट्स को आगे एनहेंस करने के लिए ये प्रगति 2024 को लॉन्च किया, ठीक है। यहाँ पर की पॉइंट्स में ये याद रखना है कि आपको ये चार point, secretary of ministry of Ayush मैंने आपको बता दिया, वैद्य वैद्य राजेश कोटेचा जी हैं, जिनका भी एक साल का एक्सटेंशन मिल गया है 2025 तक का। Director general DG of CCRAS कौन है? रविंद्र नारायण आचार्य। रवि भी बोलते हैं, ये रवि भी लिख देते हैं कहीं, रवि नारायण आचार्य, रवि नारायण आचार्य, ठीक है। दूसरा एडवाइजर की बात करें तो कौस्तुभ उपाध्याय मैंने आपको बता दिया। डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल सीसीआरएस के कौन है, यानी कि इनके बाद रविंद्र नारायण के नीचे कौन है? Shrikant. Significance of this Pragati 2024 is to set drive innovation and growth in Ayurveda sectors through collaborative research and efforts, ठीक है। ये इंश्योर करेगा high quality, safe and effective Ayurvedic products for social benefits, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी फुल फॉर्म तो सभी को पता होनी चाहिए। ये था अभी तक की अपडेट। इसके बारे में जो नेक्स्ट अपडेट होंगी, बहुत सारी अपडेट्स हैं इस बार, तो मैं हर एक वीडियो में रिसेंट अपडेट भी डाल दूंगा और पुराना भी डाल दूंगा। तो ये अब जो पार्ट है ये थोड़ा सा हिस्ट्री वाला पार्ट आपके सामने मैं रख रहा हूँ, तो इसको भी एक बार देख लेना। इसमें भी थोड़ी थोड़ी अपडेट्स हैं, वो मैं आपको बताता चलूंगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के नीचे क्या क्या विंग्स काम करती हैं वो एक बार देख लेते हैं। तो ट्वेल्व इंस्टीट्यूट्स हैं, फाइव रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैं, इनके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, एक एक करके इन सबके बारे में पढ़ेंगे। वन पी एस यू है और two subordinate office last year तक थे, लेकिन अभी ये वन सबॉर्डिनेट ऑफिस हो गया है यहाँ पर, ठीक है। इस वन सबॉर्डिनेट ऑफिस का नाम है P I P C I M and H. इसकी फुल फॉर्म है pharmacopoeia commission of Indian medicine and homeopathy, ठीक है। ये आपको याद होना चाहिए कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर एक सबॉर्डिनेट ऑफिस आता है, उस ऑफिस का नाम क्या है? P C I M and H, ठीक है। और इसके अलावा ये लास्ट ईयर तक का था इतना टू सबॉर्डिनेट ऑफिस, लेकिन अभी इन्होंने एक चीज़ और ऐड कर दी है यहाँ पर। इन्होंने क्या ऐड किया है, तो जो दो रेगुलेटिंग कमीशन है, रेगुलेटरी कमीशन है, इन्होंने अभी ऐड की है। तो इसके अंदर में क्या क्या आता है, एन सी I S M और एन सी एच।
National commission for homeopathy, ठीक है, ये दो चीज याद रखना। NIA कहाँ पर है? जयपुर में है। Morarji Desai national institute of yoga, yoga का जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट है वो दिल्ली के अंदर सिचुएटेड है। इनकी ये जो डेट्स हैं वो याद रख लेना, कभी-कभी पूछ ली जाती हैं, ठीक है। जो NIA से हैं उनको पता होगा, उनकी जो डेट भी है तो आप लोगों को याद करना है 76 में, ठीक है। मोरारजी देसाई 88 में इसको स्टैब्लिश किया गया। फिर बात करते हैं नेचुरोपैथी की, तो 86 में पुणे के अंदर है नेचुरोपैथी, ठीक है, याद रखना पुणे के अंदर पूरा जो नेचर है, ऐसे याद कर लेना, जो पूरा नेचर है वो पूना के अंदर है, पूरा नेचर पूना के अंदर है, ठीक है। 1971 में central, uh, research institute of Unani medicine जो कि हैदराबाद के अंदर है, और इनका नेशनल इंस्टीट्यूट यूनानी मेडिसिन का, यूनानी मेडिसिन का जो नेशनल इंस्टीट्यूट है वो बेंगलोर के अंदर, अ, मौजूद है, और इसकी जो स्टैब्लिशमेंट हुई 1984 में, ठीक है। National institute of Siddha Chennai के अंदर है, 2005 के अंदर स्टैब्लिश हुआ। उसके बाद सोवा रिग्पा लेह लद्दाख के ऊपर, इस पे AIAPGET में क्वेश्चन आ चुका है, इंपॉर्टेंट है, इस पे आ चुका है, और दूसरा एक पासीघाट पे आ चुका है, ठीक है, और एक शिलोंग पर भी आ चुका है। ये कहाँ पर है, तो ये जरूरी है, हो सकता है ये रिपीट हो जाए या इनके अलावा कोई और रिपीट हो जाए, तो आपको इंपॉर्टेंस पता लग रही है कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, तो डेट भी याद कर लीजिएगा और इनके कहाँ पर स्टैब्लिश है वो भी। I T R A Jamnagar के अंदर है। फोक मेडिसिन आए तो पासीघाट, फोक पासी, ऐसे कुछ कर लेना। दूसरा नॉर्थ ईस्ट में कहाँ पर है, नॉर्थ ईस्ट तो पता ही है, शिलो-, शिलोंग नाम है, बस वहाँ पे ऑप्शन इस तरह के देगा आपको कि लाइक मिजोरम दे दिया, मणिपुर दे दिया और असम दे दिया, तो आपको याद रखना है कि शिलोंग के अंदर, ठीक है। आर ए वी दिल्ली के अंदर है और होम्योपैथी का नेशनल इंस्टीट्यूट कोलकाता के अंदर है। सोवा रिग्पा लेह लद्दाख की सबसे रिसेंट है इसमें पासीघाट वाला, ठीक है। जो फोक मेडिसिन और आयुर्वेदा का नेशनल इंस्टीट्यूट है वो नॉर्थ ईस्ट का, वो पासीघाट में है, और ये कब स्टैब्लिश हुआ, अभी 2 साल पहले, 3 साल पहले, ठीक है। उससे लेटेस्ट है ये सोवा रिग्पा का जो कि लेह लद्दाख, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को याद करके चलिए। ये आपके 12 इंस्टीट्यूट्स हो गए। अब बात करते हैं 5 रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस की, जो काउंसिल, अ, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, लाइक, अ, सी सी आर ए एस है जैसे हमारे में, तो ऐसे ही सिद्धा में, यूनानी में, योगा में, तो वो कहाँ कहाँ पर है, तो जो सिद्धा का है वो चेन्नई के अंदर है, 1971 में स्टैब्लिश हुआ। होम्योपैथी का दिल्ली के अंदर है, 1978 के अंदर स्टैब्लिश हुआ। योगा, आयुर्वेदा और यूनानी दिल्ली के अंदर है, और चारों दिल्ली के अंदर है, सिर्फ एक ही दिल्ली से बाहर है जो कि है सिद्धा का, ठीक है, सारे दिल्ली के अंदर हैं। दूसरा, इन तीनों की डेट सेम है।